अगर आपका इस्ट्रोजी चैनल में और आज हम बात करेंगे मर्करी इन सेवन्थ हाउस जानेंगे कि जब सेवन्थ हाउस में मर्करी होते हैं पुद्ध देवता होते हैं तो क्या रिजल्ट देते हैं तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूगा कि आपको परसनल करस्टेशन चीए तो आप एस्ट्रोज सॉलीशन 49 एडरेट डाट को में भी मेल कर सकते हैं यहां से आपको कॉंटेक्ट कर लोंगा बता दोंगा कि क्या परसनल कर सेंटेशन का तो आगे बढ़ते हैं बुद्ध देवता की पोजिशन डिसकस करेंगे हम सेव साथ साथ वह होता है हमारे लीगल बाइंडिंग का जो लीगल हमारी हमारी बाइंडिंग होती है लीगल क Alex होते हैं इन सब का होता है सांब में हम business भी देखते हैं मार्स से हम ठ्रैवलस भी देखते हैं कि है कैसे होगी यह कोई चीज thick आई होगा यह नहीं होगा बीच में तो यह सब तीज़ें से लेखते हैं इस पाउस के बारे में एक बेसिक डीटेश्व के बारे में मिल जाएंगे marriage कैसी होगी married life कैसी होगी यह सब चीज़ें हम 7th house से जान सकते हैं बात करेंगे बुद्ध देवता की बुद्ध देवता जैसा की नामसे क्लियर है बुद्ध यह होते हैं Maga the कालपूरे सि neighborhood में 5 फिफ्थ आउस को रूल यह होते है माइंड के हमाही देवता होते हैं यह calculations शेर मार्केट शेर मार्केट में साथध dilu भी ओता है शेर मार्केट में इक मु सब्सक्राइए इसमय को भुए दिया हвор defeated खालू से और अब द॥र लिएपार चाहित 만들어 से दिखते हैं की चिल्डेर्ण्स को देखते हैं जो क कन्याय होतीह चेसाल से नीचे की जो बच्चीया होती है वो भी दुझ देव्ता की अंदर आती है उसके बात कोई भी इसनोर इस परसन ए?! उसको पूब्धय देवता से देखा जाएगा वहीं बुद्ध सिट ने की श्राश में जाकिया तो काफी संदर होते हैं कि लिए एक सुन्दर्ता के भी सुन्दर्ता नहीं किया सकते आप एक राजकुमार के प्रतीक भी बुद्धिदेवता माने जाते हैं उसके बाद अब हम बात करेंगे जब सेवन्थ हाउस में मर्कुरी होते हैं बुद्धिदेवता की पोजिशन हम सेवन्थ हाउस में देखेंगे तो यहां से जो यह द्रिष्टी डालेगा आजप करेगा आपके सेवन वर्स्ट करेगा मैं का इसका माइन बहुत और काफी सुंदर प्रतीत होते हैं अब जब भी सेवंथा उस में है मैरेज है सेवंथा मैरेज को बहुत ज्यादा हम यह नहीं कहाएंगे कि बहुत ज्यादा अच्छा करता है लेकिन खराब भी नहीं करेगा डिपेंड करेगा यह किस नक्षत्र में है कि नक्षत्र में है और किस सब लॉड के अंदर है यह दो जीज़े बहुत में फैक्टर होंगे यहां पर बुद्ध देवता को जच करने के लिए अगर बुद्ध देवता क्योंकि सब्तम्भाव में बैठे हुए बुद्ध देवता अगर सेकेंड हाउस या इलेवन्थ हाउस के साथ संबंध बनाते हैं तो आप मान के चलिए यह होगा पॉजिटिव फॉर मैरेज अगर सब्तम्भाव में बैठे वे बुद्ध देवता रिलेशन बनाते हैं टैन्थ हाउस के साथ प्लस फर्स्ट हाउस के साथ तो यह होगा आपका नेगेटिव फॉर मैरेज अगर यहां पर बैठे वे बुद्ध देवता सब्तम्भाव में बैठे वे बुद्ध देवता दसवे और एग्यार्वे देखे साथ एक कॉंबिनेशन है इसमें मैंने आपसे का था सब्तम्भाव के साथ दसवा घर आ रहा है बीच में तो मैरेज लाइफ के लिए सब्सक्राइब हो जाए कि दस साथ 11 का जो कॉंबिनेशन है यह बहुत स्ट्रॉंग है अके दस से तो यह आपको बिजनस में भी हेल्प करेगा क्योंकि सेवन्थ हाउस बिजनस का भी होता है उसमें भी हेल्प करेगा यह लीगल बाइंडिंग्स में भी आपकी बनाने में अगर इनका संबंद सेवन्थ हाउस का संबंद हो गया फॉर्ट नाइन्थ एंड इलेवन तो यह आपको एड्यूकेशन इतनी अच्छी दे देंगे कि आप पूछिये मत आप एक स्कॉलर होंगे अगर इनका संबंद बन गया साथ सब उसकी पांच साथ दस इग्यारा आपके अंदर आर्टिस्टिक नेचर होगा आप आप आर्टिस्टिक नेचर होने के कारण आप अपने आर्ट के थूरू अपने एक्टर एक्ट्रेस जो में देखते वह जनरली इस कॉम्बिनेशन से देखा जाता है इस मगर मैं एड भी लगा दूं तो इस कॉम्बिनेशन से देखा जाता है तो यह लोग काफी सक्सेस्फुल रहते हैं यह अपने आर्टिस्टिक नेचर को अपना आर्टिस्टिक की डीप नॉलेज होती है उसको अपना प्रोफेशन मना लेते हैं उसको कि अगर हम इसमें आपके स्पाउस की बात करें तो मा बुद्ध देवत्ता आपके जो स्पाउस होगा वह काफी इंटलिजन्ट होगा आपके इंटलीजन्ट होगा एस बीसिक आईडिया लग सकता आपके सपाउस के बारे हैं बहुत कूछ नहीं बटाया जा सकता शिर्प आपकी देखके उसके लिए बहुत सारी केलिप्रेशन करना होती है तो सब्सक्राइब काफी मतलब चार्मिंग होगा प्लस इंटेलिजेंट बहुत होगा उसका बेवकूप नहीं बना सकते हैं वह बाकि आपको देखना होगा कहीं इस पर राहू की दरिश्ट्री तो नहीं है कहीं इस पर शनी की दरिश्ट्री तो नहीं है इन रिश्ट्रियों से पता चलेगा कि यह एक्जैक्ट्ली आपको कैसा रिजल्ट देंगे लेकिन अगर complete 1610 के सांद इसका combination बन रहा है तो यह आपको नेगेटिव रिजल्ट देगा तो फ्रेंट्स यह बताइए आपको वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करना ना भूले परसनल कंसलिटेशन अगर आपको जीए सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइव सेशन्स हम लोग करते रहते हैं तो आप उस लाइव सेशन्स पर भी आके अपना क्वेशन पूछ सकते हैं तो फ्रेंट्स थैंक्यू फर वाचिंग थैंक्यू सो